के नंबर निफ्टी-फिफ्टी की उस कमनी के नंबर आने थे अजदा नंबर कैसे रहे यहाँ पर प्रफॉर्मेंस अब ठीक है आशीश इन फैक्ट एक्सपेक्टेशन को बीट किया है कंपनी ने कुछ हाइलाइट्स में आप ध्यान देंगे तो मुनाफिय में करीब 2973 versus 12.82% यानि कि उसमें भी वृद्धी देखने को मिली है अब नए लोन का आकड़ा देखे तो 78.4 लाक नए लोन्स देखे गए हैं यहाँ पर साड़े 5% तक का इजाफा year on year देखने को मिल रहा है यो all time high पर आया है customer base साड़े 6 करोड के उपर है 19% तक का इजाफा देखने को मिला है साथी साथ assets under management का आकड़ा भी 27% बढ़ता हुआ दिखाए दिया है तो हर parameter पर अच्छा performance अब company ने कुछ break up दिया है कि कहां पर जादा growth देखने को मिली है growth basically drive हुई है consumer loan से जहाँ पर साड़े 6% का इजाफ SME सेग्मेंट में नेली 7% तक की loan growth और commercial business में करीब 11% तक की loan growth देखने को मिली है अच्छा quarter company के लिए Morgan Stanley bullish overweight की rating 8000 की लक्ष मरकराइब इसमें ने एक चीज़ notice कर रहा था कि इनका quarterly update भी कोई खराब नहीं था और numbers भी खराब नहीं है लेकिन नमबस तो इस पार bank को के सारे अच्छा हैं बैंक और NBFC आइसे इसे बैंक के नमबस कितने शानदार थे लेकिन stock गिरा उसके बाद भी मुझे लग रहा है कि ये market आचा एक और चीज़ बैंकों के rally में ने एक view बन गया था कि अब सारा NPA clean up हो चुका है और कोई नया NPA आएगा नहीं NPA बता के नहीं आता है प्राबलम ही है पहले विज इतने NPA आया थे उससे में थोड़ना पता था कि NPA बन जाएंगे जब for example किसे नहीं सोचा था कि अन्य लंबानी इतना बड़ा NPA बन जाएगा जब शूरू में जब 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 इवन इंडेक्सी कंपनी था किसी को पता था कि वो NPA बन जाएगा तो ऐसे ये NPA ना अनौंस करके नहीं आते हैं मैं यह नहीं कर रहा हूं कि यह भी NPA आएंगे इसके विर से मार्केट गिर रहा है लेकिन कोई ना कोई तो रीजन रहा है जिस तरीके से ये बड़े NBFC और बैंक्स इस तरीके से पिटे है सचिन पजाज वाकेई बहुत प्रेशर जहेल रहा है ये स्टॉक सचिन डिसकनेक्ट हो गया है बही कोई मैं यहां पर सलेक करना चाहूंगा पजाज फिनेंस में हमें लग रहा है बोटम बन चुका है मारकेट करेक्शन से पहले ये काउंटर करेक्ट हो चुका है पिछले चार मेने से देखें तो लगबग 7708 से लेके 5680 तक का डिकलाइन देखा है और अब इस काउंटर में डीप ओवर्सोल टरिटरी से बुलिस डावर्जेंस के साथ टर्ण हो रहे है पेरे साथ से बाजार में यदि कोई लीड बनेगा तो बजाज फिनेस बनेगा रिस्क वोड रेशो भी काफी बेटर है और वोलेटिटी रह सकती है बढ़ हमारा यही सला रहेगी कि आप इसको 5,900, 5,950 की रेंज में लें 5,750 का इस्टोपलोस और कहीं ने कहीं तेशट सो तक के टागेट भी इस काउंटर में बन सकते हैं इंट्राडे के लिए आपको प्ले करना है तो 2-3% के मूँग प्ले कर सकते हो यदि आप इसको 2 वीक के लिए प्ले करना चाते हो तो 5-7% के स्विंग के लिए प्ले कर सकते हो तो बजास्पिनेस पर खरीदारी की सला रहेगी यहां पर काफी हद तक गुंजा इस है कि बोटम बन चुक है और यहां पर बड़े स्विंग्स भी देखने को मिलेंगे और शोट्स भी काफी बने वे वो शोट कवरिंग भी इस काउंटर में देखने को मिलने चाहिए